अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to Ashma's kitchen. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आलू के सीख कबाब की रेसिपी, जिसे हमने ग्रीन चटनी और अनियन रिंग्स के साथ सर्व किया है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और इन्हें आप इजीली बना भी सकते हैं। तो इसलिए आज हम आपके साथ इसकी रेसिपी को शेयर करेंगे, जिसे बच्चे बड़े सब बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हुए हैं यहाँ पर बॉइल्ड पोटैटोज़। इसे हमें कर लेना है ग्रेट। तो सारे पोटैटोज़ को जब आप ग्रेट करेंगे तो वो इजीली कबाब के फॉर्म ले लेते हैं। तो हम ग्रेटर की हेल्प से ही आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। जब ये ग्रेट हो जाए तो इसमें मसाले डाल दें, जिसमें हमने ली हुई है एक चम्मच कश्मीरी मिर्ची, थोड़ा सा काला नमक लिया हुआ है, आधा चम्मच हमने गरम मसाला डाला है, सफ़ेद नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, और ये एक चम्मच हमने भुने चनों को पीस कर इसमें डाला है और अब इसमें डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें ले लेंगे प्याज। एक प्याज को हमने इस तरह से एक्स्ट्रा वाटर निकाल लिया है, क्योंकि वो जो हमारा डो तैयार होगा आलूओं का उसमें वो गीला ना हो और कबाब आपके इजीली बाइंड हो जाए। तो अब हम इस प्याज को भी इसमें मिला देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अरारोट। तो इसमें हमने डाली है एक चम्मच करीब बाइंडिंग के लिए। और अब इन सब चीज़ों को आप मिला लें। और देखिए जब तक हम मिला रहे हैं, ये सामान हमने चटनी के लिए लिया है, तो धनिया मिर्ची वगैरह से आप चटनी पीस लें। और ये हमारा कबाब के लिए पोटैटो का डो भी तैयार हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा हाथों में पानी लगाकर अब थोड़ा थोड़ा सा हम डो को हाथ में ले लेंगे और इस तरह से इसको राउंड राउंड कर लेंगे। राउंड करने के बाद हम इसको ओवल शेप देंगे इस तरह से। और जब ये ओवल शेप हो जाएगा तो एक पेंसिल की हेल्प से या फिर कोई भी आप इस तरह की चीज़ जिससे ये कबाब का शेप ले लें, इसको बीच में इंसर्ट करके आप इसको इस तरह से जब प्रेस करेंगे तो ये इजीली कबाब के शेप ले लेंगे। हाथों से प्रेस कर करके अगर आपको लगे हल्का सा कहीं से टूट रहा है या फट रहा है तो हल्का सा वाटर ऐड करके हाथ में आप इसको बना सकते हैं और ये इस तरह से इजीली बन जाएंगे। और स्लाइटली हल्के हाथों से आप इसमें से पेंसिल को इजीली निकाल सकते हैं। तो ये देखिए पूरा अंदर तक आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल अच्छे से बना हुआ है ये। तो अब इसको आप प्लेट में निकाल के अलग रख लें और इसी तरह से हमें सारे कबाब अपने बना ले रहे हैं। तो है ना इंटरेस्टिंग फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप इसको न्यू शेप दे सकते हैं, तो खाने वालों को भी मज़ा आता है और बनाने में भी थोड़ा सा इंटरेस्ट आता है जब हम नई नई चीज़ें बनाते हैं। तो इसी तरह से हमने देखिए इसको फिर से अगेन ओवल कर लिया है, अगेन इसमें पेंसिल इंसर्ट की है और बस हल्के हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा लंबा कर लेंगे वाटर ऐड करके, तो इजीली हो जाएगा ये। बहुत ज़्यादा वाटर ऐड ना करें ताकि ये बिल्कुल गीला हो जाए। और बाइंडिंग के लिए हमने इसमें अरारोट डाल ही दिया है, और अगर आप बाइंडिंग के लिए नहीं डालेंगे तो, तो फटने के चांसेस रहते हैं। तो इसमें बाइंडिंग के लिए आप अरारोट डाल दें। अगर आपको थोड़ा सा कम लगता है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, वो आप जब बाइंड करोगे ना तो आपको उसका अंदाज़ा लग जाएगा।
तो ये लीजिए, और आलू को बॉईल करते में इतना ध्यान रखिएगा कि आपके आलू ज़्यादा ना गले, नहीं तो फिर कबाब फटेंगे। तो आपको आलू को बिल्कुल हल्का गलाना है, ऐसा कि वो गीले ना हो, तभी आपके कबाब एकदम बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। तो ये देखिए हमारा दूसरा कबाब भी यहाँ रेडी है। अब अगेन हम इसमें से पेंसिल को निकाल लेंगे इस तरह से, और ये देखिए ये भी एकदम बढ़िया परफेक्ट बना है, ऊपर नीचे होल्स पूरे प्रॉपर नज़र आ रहे हैं। तो ये हमने निकाल के रख लिए हैं। सारे कबाब हमने इसी तरह से बना लिए हैं। अब हमें क्या करना है, हमें ऑयल को गरम कर लेना है और सारे कबाब्स को प्लेस कर देना है। जितने आपके एक बार में प्लेस हो जाए उतने आप प्लेस कर लें, इन्हें सेक लें। और इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची हमने इसलिए डाली है क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो आप कोशिश करें कि कश्मीरी लाल मिर्ची डाल लें, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप सादा मिर्ची भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको एक बार तेल गरम हो जाए तो लो टू मीडियम फ्लेम में इसको सेकें ताकि ये अंदर बाहर दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए और इन्हें क्रिस्प लेयर होने तक हम इन्हें सेक लेंगे। देखने में अगर आप इसे किसी को सर्व करेंगे तो कोई पता नहीं लगा पाएगा कि ये किस तरीके के कबाब हैं, वेज कबाब हैं, नॉन वेज कबाब हैं या फिर आपके आलू के कबाब हैं। तो जब ये इस तरह से सिक जाएंगे तब हमें इन्हें स्ट्रेनर में निकाल कर एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर इनको प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हमें सारे कबाब्स को सेक लेना है। तो हमने बचे हुए ऑयल में ये कबाब डाल लिए हैं और यहाँ पे मिर्ची के कलर से देखें ऑयल का कलर भी चेंज हो गया है। तो ये कबाब से हमने डालकर सेक लिए। देखिए कुछ भी इसमें ऐसा टिपिकल नहीं है, बस हमने इसको शेप जो है कबाब का जब दिया ना तो उसमें पेंसिल का यूज़ किया है। आप भी बहुत इजीली इसको बना सकते हो और खिला सकते हो बच्चों को, बिल्कुल बड़ों को, या इवनिंग स्नैक टाइम में आप इसको खा सकते हो। तो ये चाट के फॉर्म में खाएं, कबाब के फॉर्म में खाएं, आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो ये हमने कबाब निकाल कर प्लेट में रख लिए हैं। तो आप इन्हें यहाँ पर सर्व कर लें। सर्व करने के लिए ये देखिए तोड़ के हम देख सकते हैं ये कितने अच्छे अंदर से सिके हुए हैं पूरे और कच्चापन इनमें बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पे ग्रीन चटनी के साथ हमने इसको और अनियन रिंग्स के साथ सर्व किया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.